जय माता रानी दोस्तों, neeta vikram चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। जल्दी से माता रानी के नाम का जयकारा लगाएं और कमेंट सेक्शन में जय माता रानी अथवा ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखिए। ऐसा करने से आप सभी को एकादशी व्रत का शुभ फल प्राप्त होगा और सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। दोस्तों, साल 2020 में कामदा एकादशी का व्रत कब रखना है, इसका शुभ समय, मुहूर्त अथवा पारण का क्या समय है, कामदा एकादशी का व्रत रखने से किस तरह के फल की प्राप्ति होती है, इस दिन व्रत के दिन पे आपको क्या खाना खाना चाहिए, साथ ही साथ कामदा एकादशी का क्या महत्व है, ये सभी बातें मैं आपको आज बताने वाली हूँ। और इस दिन का एक विशेष उपाय जिसे करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी, घर में सुख समृद्धि और धन धान्य का आशीर्वाद आपको श्री हरि विष्णु से अवश्य प्राप्त होने वाला है। तो दोस्तों, 4 अप्रैल 2020 की तारीख शनिवार अर्थात सैटरडे के दिन चैत्र मास शुक्ल पक्ष की कामदा एकादशी का व्रत आप सभी को रखना है। एकादशी अर्थात ग्यारस की तिथि की शुरुआत 4 अप्रैल सुबह के समय बारह बज के अट्ठावन मिनट से होगी और तिथि की समाप्ति दस बज के तीस मिनट पे रात्रि में हो जाएगी, अर्थात रात्रि के समय से द्वादशी तिथि लग जाएगी, जिसे बहुत ही शुभ बताया गया है। जब भी दोस्तों एकादशी तिथि के साथ द्वादशी तिथि मिल जाती है, इस तिथि में व्रत रखने से आपको सभी तरह के सुख सौभाग्यों की प्राप्ति होती है। एकादशी व्रत का पारण आपको 5 अप्रैल को करना है, यानी अगले दिन सूर्य उदय के पश्चात सुबह छह बज के नौ मिनट से लेके आठ बज के अड़तीस मिनट के बीच में आपको एकादशी व्रत का पारण करना है। दोस्तों, आप सभी को एकादशी व्रत के ज़्यादातर नियम पता हैं, फिर भी आप इस व्रत को रखने में हमेशा दोस्तों एकादशी का व्रत दसवीं की तिथि से रखा जाता है। दसवीं की तिथि में शाम के समय या रात्रि के समय भोजन नहीं करा जाता है। आप इस दिन पर दोस्तों रात में अपने मुंह को अच्छे से साफ कर लें, ब्रश कर लें, जिससे मुंह में अन्न का कोई भी दाना ना रहे। और एकादशी की तिथि में सुबह उठकर जल्दी से श्री हरि विष्णु का नाम लेते हुए अपने नित्य कार्यों से निवृत्त होकर आपको एकादशी का व्रत रखना चाहिए। सात्विक भाव से इस व्रत को रखने पे मनुष्यों के सभी तरह के पाप जलकर नष्ट हो जाते हैं, पुत्र पौत्र आदि की प्राप्ति होती है। साथ ही साथ मनुष्यों को कुयोनि से छुटकारा प्राप्त हो जाता है। दोस्तों, मनुष्यों को किसी भी तरह का पुण्य जो कि इन तीनों लोकों में प्राप्त नहीं होता, वह इस व्रत को रखने से प्राप्त होता है। एक समय राजा दिलीप को गुरु वशिष्ठ जी ने इसका महात्म्य बताते हुए कहा था, प्राचीन काल में रत्नपुर नाम का एक सुंदर नगर था। वहाँ अनेक ऐश्वर्यों से युक्त पुंडरीक नाम का एक नाग राज्य करता था। रत्नपुर में अनेक अप्सराएं, किन्नर और गंधर्व भी निवास करते थे। उनमें ललिता नामक अप्सरा और ललित नाम का गंधर्व भी रहते थे। वे दोनों पति पत्नी के रूप में रहते थे।
उन दोनों में अत्यंत प्रेम था। अलग अलग हो जाने पर वह दोनों व्याकुल हो जाते थे। एक समय पुंडरिक राज्यसभा में बैठकर गंधर्वों का गायन सुन रहा था। सभा में अन्य गंधर्वों के साथ ललित भी ललित भी गाना गा रहा था। गाते गाते उसको अपनी प्रिय ललिता का ध्यान आ गया और उसके ध्यान में स्वर भंग होने के कारण वह अशुद्ध गायन करने लगा। ललित के मन का संताप जानकर कर्कोटक नाम के नाग ने गायन में त्रुटि होने की शिकायत राजा से कर दी। तब पुंडरिक ने क्रोधपूर्वक ललित को श्राप दे दिया, दुर्बुद्धि, मेरे सामने गाते हुए तू अपनी पत्नी का स्मरण कर रहा है, अतः तू कच्चा मांस खाने वाला और नरभक्षी राक्षस बनकर अपने किए कर्मों का फल भोगेगा। पुंडरिक के श्राप के चलते ललित उसी क्षण विकराल राक्षस हो गया और वह अनेक तरह के दुख भोगने लगा। जब उसकी प्रियतमा ललिता को यह सब मालूम हुआ तो वह अपने पति की विकराल आकृति देखकर मन ही मन अत्यंत दुखी हुई और अपने पति के उद्धार का मार्ग सोचने लगी। एक बार ललिता अपने पति के पीछे घूमती घूमती विंध्याचल पर्वत पर चली गई, जहाँ पर ऋषि श्रृंगी का आश्रम था। ललिता शीघ्र ही श्रृंगी ऋषि के आश्रम में गई। वहाँ जाकर विनीत भाव से प्रार्थना करने लगी, हे मुनिदेव, मैं बहुत ही दुखी हूँ, आप मेरी विपत्ति का निवारण कीजिए। उसे देखकर श्रृंगी ऋषि बोले, हे सुभागे, तुम कौन हो और यहाँ किस लिए आई हो? ललिता बोली, हे मुनि श्रेष्ठ, मेरा नाम ललिता है। मेरे स्वामी राजा पुंडरिक के श्राप से विशालकाय राक्षस हो गए हैं, उनके उद्धार का कोई उपाय बताइए। ऋषि श्रृंगी बोले, हे गंधर्व कन्या, अब चैत्र शुक्ल की एकादशी आने वाली है, जिसका नाम कामदा एकादशी है। उसका व्रत करने से मनुष्य के सभी कार्यों की सिद्धि हो जाती है। यदि तुम भी कामदा एकादशी का व्रत करके उसके पुण्य फल को अपने पति को अर्पित कर दो तो वह शीघ्र ही राक्षस योनि से मुक्त हो जाएगा। मुनि के ऐसे वचन सुनकर ललिता ने चैत्र शुक्ल की एकादशी का विधिपूर्वक व्रत किया। द्वादशी को ब्राह्मणों के समीप अपने व्रत का फल अपने पति को देती हुई भगवान के समक्ष प्रार्थना करने लगी, हे प्रभु, मैंने यह जो व्रत किया है इसका फल मेरे पतिदेव को प्राप्त हो, इसके पुण्य से वह राक्षस योनि से मुक्त हो जाए। एकादशी का फल देते ही उसका पति राक्षस योनि से मुक्त होकर अपने पुराने स्वरूप को प्राप्त हुआ। फिर से वह एक सुंदर वस्त्र आभूषणों से युक्त होकर वे दोनों एक विमान में बैठे और स्वर्ग की ओर चले गए। वशिष्ठ मुनि कहने लगे, हे राजन, इस व्रत को विधिपूर्वक करने से सभी तरह के पापों से छुटकारा मिल जाता है, राक्षस जैसी कुयोनि से भी छुटकारा मिल जाता है। संसार में इसके बराबर और कोई दूसरा व्रत नहीं है। इस कथा महात्मा को सुनने और पढ़ने से वाजपेयी यज्ञ के फल की प्राप्ति होती है। जय बोलो श्री हरि विष्णु भगवान की जय। दोस्तों, इस दिन पर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस व्रत का महात्मा अवश्य सुनना चाहिए। आप सभी समझ सकते हैं, यदि मनुष्य कुयोनि में चला जाता है तो उसे किस तरह के कष्टों का सामना करना पड़ सकता है।
इसलिए हमें अपने अच्छे कर्मों का संचय अवश्य करना चाहिए। इस दिन पर जो लोग व्रत रख रहे हैं उन्हें एकादशी तिथि में सुबह के समय जल्दी उठकर स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर श्री हरि विष्णु का पूजन करना चाहिए। श्री हरि विष्णु को चंदन, हल्दी, कुमकुम और तिलों का तिलक लगाना चाहिए। पुष्प, पीले रंग के पुष्प अवश्य चढ़ाने चाहिए। न मिले तो दोस्तों आप दूसरे रंग के पुष्प भी चढ़ा सकते हैं। इसके बाद वहाँ पे धूप, दीप, अगरबत्ती इत्यादि लगाकर बहुत ही श्रद्धा भाव के साथ श्री हरि विष्णु का पूजन और चिंतन करना चाहिए। ऐसे भाव रखने चाहिए कि विष्णु भगवान हम पे प्रसन्न होकर सुख संपदा प्राप्त होने का आशीर्वाद दे रहे हैं। हो सके तो उस समय में आप इसी व्रत के महात्म्य को सुनें या पढ़ें, अथवा आप इस दिन पर दोस्तों विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं तो इससे आपके जो भी ग्रह नक्षत्र हैं उन सभी का शुभ फल आपको अवश्य प्राप्त होता है, धन धान्य बढ़ने लगता है। दोस्तों श्री हरि विष्णु की शरण में जाने से कई तरह के पापों का नाश हो जाता है। इस दिन पर दोस्तों आप उपवास के खाने में लौंग लेके आपको जो भी आप खाना है वो खा सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले लौंग आप भगवान के मुख शुद्धिकरण के लिए उन्हें भी अर्पित करें और उसके पश्चात प्रसाद स्वरूप लौंग लेके आप अपने उपवास का खाना खा सकते हैं, जिसमें दूध, दही, फल इत्यादि हो सकते हैं। वैसे तो दोस्तों एकादशी व्रत में खाना इत्यादि हमें नहीं खाना चाहिए। इस व्रत को कई लोग निर्जला रखते हैं, कई लोग निराहार रहकर इस व्रत में जब तब पूजन पाठ करते हैं। परंतु यदि आपका स्वास्थ्य आपका साथ नहीं देता है तो आप एक समय में यहाँ पे सेंधा नमक का भोजन, कूटू का आटा, सिंघाड़े का आटा, आलू इत्यादि खाकर भी कर सकते हैं। इस तरह से श्री हरि विष्णु का नाम जपते हुए आपको एकादशी का व्रत करना चाहिए। एकादशी के व्रत में आपको कुछ नियमों का अवश्य पालन करना चाहिए, जैसे कि दोस्तों इस दिन पर किसी भी तरह का तामसिक भोजन नहीं लेना चाहिए। शराब, सिगरेट, लहसुन, प्याज, इन सभी चीज़ों से दूरी बना के रखना चाहिए। मिथ्या भाषण नहीं करना चाहिए, लोगों से के साथ बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए और साथ ही साथ श्री हरि विष्णु भगवान का ध्यान पूजन अवश्य करना चाहिए। इस दिन पर दोस्तों तुलसी नहीं तोड़ना चाहिए, परंतु इस दिन पर जो भी प्रसाद आप भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित करते हैं उसमें तुलसी अवश्य रखनी चाहिए, क्योंकि विष्णु भगवान तुलसी युक्त प्रसाद ही ग्रहण करते हैं। इसलिए आप एक दिन पहले तुलसी अवश्य तोड़ के रख लें। अब दोस्तों इस दिन पर कुछ ऐसे खास उपाय हैं जिन्हें आपको अवश्य करना चाहिए। इस दिन पर आप एक लोटा ले लें और उसमें जल ले लें, थोड़ी सी चने की दाल, गुड़ इत्यादि डालकर और हल्दी डालकर इसे आपको केले की जड़ में डालना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में दोस्तों कभी भी आर्थिक संकट नहीं आता है। श्री हरि विष्णु के नाम का दिन भर आपको जाप करते रहना चाहिए।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस तरह से दिन भर, या फिर ओम नारायणाय नमो नमः, ओम नारायणाय नमो नमः, इस तरह से दिन भर जाप करते रहें। और दोस्तों हो सके तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करें। आपके जीवन के कैसे भी कष्ट होंगे वो ज़रूर दूर हो जाएंगे। भगवान श्री कृष्ण की यदि आप अपने घर में पूजा करते हैं या फिर श्री कृष्ण आपके घर में लड्डू गोपाल के रूप में विराजित हैं तो उनके पास में बांसुरी रखने से धन धान्य अवश्य बढ़ता है, घर के सभी लोगों में प्रेम भी बढ़ता है। दोस्तों एकादशी के व्रत के दिन पे शाम के समय तुलसी माता में दिया लगाते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय यह तीन शब्द आपको अवश्य बोल देने चाहिए। ऐसा करने से आपके घर में सुख शांति का वातावरण सदैव बना रहता है। इस तरह से भक्तिभाव से श्री हरि विष्णु को याद करते हुए एकादशी व्रत सभी को करना चाहिए, जिससे कि आपके घर में सभी को शुभ फलों की प्राप्ति हो और सुख सौभाग्य की वृद्धि हो। तो बोलिए जय श्री हरि विष्णु भगवान की जय। इसी तरह दोस्तों मेरा चैनल देखते रहिए और अगर आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को, अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है, और इसे ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली फ्रेंड्स में सबके साथ शेयर करिए। सभी वीडियोस देखने के लिए चैनल पे जाके आप neeta vikram चैनल अवश्य देख सकते हैं। अगली बार फिर आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्ते। अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए।